असलाम में को विएर्स तीस इस नूर्स तो कैसे हैं आप आज मैं आपको डेंडियो की फेशर प्रडेक्ट पे रिव्यू दूमी और ये विडियो स्पॉंसर नहीं है पेशिल का सबसे पहला स्टेप होता है क्लिंजर एक ऐसी चीज़ है जो आप डेली बेस्ट पर यूज कर सकते हैं आज ब्यूटिशन में आपको रेक्मेंड करती हूं कि क्लिंजर मिल्को आप दिन में टू टम्स अप्लाइ करें अप्लाइ टन लिश्ट से बच जाती है जिस से आपके स्किन पर ब्लाक एंड वाट हैस नहीं मंते हैं नमबर टू स्किन पॉलिश अपके स्किन को नेट करता है ग्लोल लाता है इसके कोई साइड ब्लीच पॉलिच स्किन पॉलिशर बनाने के उदर आप उस करते हैं डामिज का ब्लीच पाउडर इंशाइनर वाइटिंग बूस्टर 20 वॉलियम और सूधिंग लोशन स्टेप नंबर 3 डबल एक्शन क्लिंजर डबल एक्शन पॉलिशर के बार यूज़ किया जाता है यह स्पेशली संसिटिफ स्किन के लिए है जो यह आपकी स्किन को ठंडर पंचाता है और रैशेज और रैटनेस को अबॉइड करता है स्क्रव में ऐसे पार्टिकल्स मौजूद होते हैं जो आपकी स्किन में ओपन पोर्स को डीप प्लीन करते हैं और ब्लाक हैट और वाइट हैट को सॉफ्ट करते हैं जिसके बाद आप इसको ब्लाक हैट पिन से रिमूव कर सकते हैं स्टेप नंबर 5 मसाज को जिसके आप सब जानते हैं कि मसाज रिलेक्सेशन के लिए की जाती है इसके फ्रेकर्ट बहुत उच्छी है स्टेप नंबर 6 मास्क आपके फिशल का लास्ट एप होता है मास्क आपके फिशल के दुरान ओपन होने वाले पॉर्ज को क्लोज करके वाइटिंग अप्लाइब करना बहुत इंपॉर्टन्ट है अगर आप यूज नहीं करेंगे तो पॉर्ज ओपन है जाएंगे और ब्लै से 25 फेशल कर सकते हैं इस बहुत अच्छा है और लॉंग डास्टिंग है यह सब बताने का आपको मकसर दिये है कि आपको स्लोंज के बारे में अवेर किया जाएं आपको स्लोंज में कभी पॉपर फेशल में ही दिया जाता बस तू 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 क्री क्रीम एंड करना बताऊंगी अब मैं तो प्लीज लाइक शेर करना मत भूरिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूरिएगा और मेरे साथ जोड़े रहने के लिए नीचे दिये बेल आइकन को प्रेस करते हैं ताकि आप मेरे वीडियो का नॉटिफिकेशन हासल करते रहें श्यप्रिया